अगला अपना पाइलो डॉप पाइल्स के लिए बिल्गुल जबरजस प्रोडेक्ट है जिसको हम लोग बाबासीर बोलते हैं अब वो खोनी बाबासीर हो या नॉर्मल बाबासीर हो उसके लिए बहुत अच्छा रिजल्ट है इस प्रोड़क का इसमें एलो बेरा डाला हुआ तो मल बाहर निकलने में इस्टिफनेस देता है और उसकी वज़ा से जख्म हो जाता और एक्च्छल पाइल्स उसी को बोलते हैं तो पाइल्स दो वज़ा से होता है सबसे परला वहसे लोगँ को पाईस ज़ल्दी हो जाता है जो लोग भूँत तीखा खाना पसंद करते हैं तो तीखा खाना से आपकी जो आऊंत है वो सिकुर जाती है बहुत ज़ादा अगर मीर्च गरा खाते हैं तो आऊंते सिकुरती है दूसरा चीज पानी अगर कोई कम पीता उसको ये प्रोब्र होती, और तीसरी सबसे बड़ी चीज, लीवर की प्रोब्रों से ये पारिस की समस्या जादा होती, अगर लीवर प्रोपर प्रोपर डाइजेशन नी कर रहा है आपकी dLS तो आपकी ढांतों कोवरो बिलनाइकु प्रोपर नी for the इसमें नीम पता डाला हुए जो बहुद करने सकते हैं。 पाइलो डॉग लेने का तरीका है ? 20 ml 3 times, 20-30 ml कैसे लेना है ? 3 बार लेना है शुबर खाली को दो अधर ना के बार और रात को सोने से पार ले कैसे लेना है, सुबर खाली पेट, दोपर में खाने के बाद, और रात को सोने से पाले, जब भी आप पाइलोडों किसी को दें, तो जरूर से जरूर फूड की आप कुछ बेसिक एडवाईस उसको जरूर दिया किजिए, क्योंकि आप पाइलोडों कितना भी पिला दो, अगर उसकी खानी की हैबिट और डाइट चार्ट अगर सही नहीं रहेगा, तो पाइल्स रिकवरी नहीं हो सकता है, हमेशा पाइल्स के पेसेंट को फाइबरस फूड ज़्यादा खाना चाहिए, सलाद विगरब हो ज़्यादा यूज़ करना चाहिए, दलिया विगरब जो बोलत जो आपके सामने यहाँ पे दिया हुआ है, जो बताये कि अगर आप फॉलो करते हैं और पाइलो डोग देते हैं, तो तीन-चार महिने के अंदर भयांकर से भयांकर जो पाइल्स की समत्स्या होती हो बिल्कुल सही हो जाता है, दे सकते हैं, अगर कई लोग बोलते हैं कि सर पाइलो डोग के साथ और क्या दिया जा सकता हैं, तो पाइलो डोग के साथ आप लीवर डोग दे सकते हैं, रिजल्ट को इनहांस करने के लिए, नहीं तो पाइलो डोग एक खुद complete package है, पाइल से होने वाली कोई भी समस्या के लिए पाइलो डोग एक complete package है